Hello friends, welcome to trade with probabilities. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IndiGo के लेवल्स के बारे में। IndiGo का स्टॉक पिछले लास्ट अगर कुछ दिनों से हम बात करें तो एक रैली इसमें देखने को मिला है और डे बाय डे इस ये इसमें अपर मूवमेंट लगते हुए अब ये स्टॉक अपने बहुत ही क्रूशियल लेवल पे आ चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे आ चुका है, जहाँ पे इसमें अब मेक और ब्रेक लेवल साबित होने वाला है ये ये लेवल जहाँ पे इसकी क्लोजिंग हुई है। तो ये IndiGo का चार्ट जो कि डेली बेसिस का चार्ट है, आप देख सकते हैं। जहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने पहले ये आप नीचे में जाएं, जहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि IndiGo में हमने आपको बार बार जो ये इस ये जो लेवल अभी टेस्ट हुए हैं, ये पहले भी कई बार हुए थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये वाला पॉइंट आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और यहाँ ये भी अराउंड उसी एरिया को लेके बड़ी बड़ी फॉल इसमें तीन बार आपको देखने को मिल चुकी है IndiGo में। तो हमने तीनों बार आपको अपडेट किया था और वहाँ से बड़ी इसमें डाउन मूवमेंट देखने को मिली। तो अभी फिर से अगेन वही लेवल टेस्ट हुए हैं। तो इस बार क्या लगता है किस तरह से इसमें हो सकती है मूवमेंट, उसे डिस्कस करते हैं। जहाँ पे आप इसमें एक बड़ा वॉल्यूम देख रहे हैं IndiGo में, आज का जो कैंडल आप इसे फोकस करें तो एक बड़ी वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट जैसा आपको लग रहा है, बट ये ब्रेकआउट धोखा हो सकता है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, उसका मैं प्रूफ भी आपके साथ डिस्कस करता हूँ। पहले इसके वन आवर के चार्ट में चलते हैं, जहां पर चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। यहां पर आप देख सकते हैं एक बड़ी कैंडल बनी, जो कि जो रेजिस्टेंस लेवल जो था इसका वन सेवन सिक्स वन से वन सेवन सेवन नाइन तक का, इस रेजिस्टेंस लेवल को एक ही कैंडल में ब्रेक किया, जो कि इसका जो ब्रेकआउट करने का जो अंदाज़ है वो उतना सही नहीं है। उसके बाद वाली कैंडल अगर आप नज़र डालें तो आप देख सकते हैं बड़ा वॉल्यूम के साथ ग्रीव स्टोन डोजी बना है। इसका मतलब यह है कि जो आज का जो पूरा ट्रेडिंग our है उसमें जो दिन भर की जो मूवमेंट हुई इसमें, उसमें अगर हम डे चार्ट में चल के देखें तो ऐसा लग रहा है कि एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ है। बट अगर उसमें अगर हम थोड़ा सा वन आवर के चार्ट में चले जाएं तो हमें चीज़ें क्लियर हो रही है कि किस तरह से नेक्स्ट कैंडल ही एक ग्रीव स्टोन डोजी बना है, इसमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिली है। तो इसीलिए मैंने कहा कि ये जो ब्रेकआउट जैसा आपको डे चार्ट में दिख रहा है ये लेवल, ये धोखा हो सकता है, जो कि आने वाले दिनों में इसकी किस तरह से मूवमेंट होगी उस पर डिपेंड करेगा। तो हमें अगर डाउन साइड रहा तो भी इसमें पॉजिटिव वे पे प्रॉफिटेबल ट्रेड करना है, और आने वाले समय में अगर इसमें तेज़ी रही, अपर साइड की मूवमेंट लगे तो उसे भी तो उसे भी पहले से पहचान के हमें बाइंग में रहना है। तो उस वो कैसे हो पाएगा वो डिस्कस करते हैं। जहाँ पे इसकी जो रेजिस्टेंस पॉइंट है, जो अभी भी इसकी जो क्लोजिंग हुई है, जो जिस तरह से जिस अंदाज़ के साथ इसने ब्रेकआउट किया है, उसे उसके अकॉर्डिंगली अगर हम देखें तो जो रेजिस्टेंस लेवल है वो अभी भी एज ए रेजिस्टेंस लेवल आप नोट करके रख सकते हैं, जो कि one double seven two one seven eight zero ये जो लेवल है ये एज ए रेजिस्टेंस लेवल है IndiGo के लिए, जिसे आप एज ए रेजिस्टेंस ही अभी भी नोट करके रखें। और उसका मैंने आपके साथ रीज़न भी यहाँ पे दिखा दिया आपको लोअर टाइम फ्रेम में जाके। तो अब जैसा कि वन आवर के चार्ट में आपको ग्रीव स्टोन डोजी देखने को मिला है बड़े वॉल्यूम के साथ, उसके अकॉर्डिंगली अगर बात करें तो नेक्स्ट जो इसमें नेक्स्ट डे कल या फिर परसों जो भी मूवमेंट होगी वो बेयरिश साइड हो सकती है। बट हो सकता है उसका हाई अगर ब्रेक कर दे उस ग्रीव स्टोन डोजी का, जो कि यहाँ पर वन आवर के चार्ट में बना है, तो हमें इस चीज़ को कैसे पहचानना है कि इसमें तेज़ी हो सकती है, उसे डिस्कस करते हैं। तो आने वाले ट्रेडिंग सेशन में अगर इसकी जो प्राइस मूवमेंट है, जो इसमें ट्रेड होगा, जो भी प्राइस हमको देखने को मिलेंगी, जो भी मूवमेंट होगी, वो अगर one one double seven eight के ऊपर में ही ट्रेवल करता है, वन डबल सेवन एट के ऊपर में ही इसकी ट्रेडिंग होती है और वन डबल सेवन एट के ऊपर में ही ये अगर होल्ड करता है कुछ घंटों तक, या फिर अगर हम पूरे एक दिन की मूवमेंट को भी देख सकते हैं, वन डबल सेवन एट के ऊपर में ही ट्रेड करे, उसके ऊपर में ही रहे और ऊपर की तरफ ही अगर इसमें क्लोजिंग वगैरह हो जाए, तब इसमें आपको जो नेक्स्ट लेवल देखने को मिल सकता है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये वाली मैंने हम लाइन लगा के रख दी है जिसकी वैल्यू है वन डबल एट नाइन। तो ये लेवल भी आपको टेस्ट होते हुए दिख सकते हैं। बस उसके लिए थोड़ा सा इसमें वॉच करना पड़ेगा कि वन डबल सेवन एट का जो लेवल है इसके ऊपर भी प्राइस होल्ड करना चाहिए, तभी वो चीज़, वो जो नेक्स्ट लेवल हमने आपसे डिस्कस किया, ये one double eight point nine का लेवल आपको देखने को मिलेगा। और जैसा कि वन आवर के चार्ट के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो ये जो ब्रेकआउट जैसा इसमें कैंडल देखने को मिल रहा है डे डे टाइम फ्रेम में, ये थोड़ा सा इसमें डाउट है, जहाँ पे आने वाले ट्रेडिंग सेशन में अगर price level one double seven two के नीचे में ही रहे, नीचे में ही होल्ड करे, तब इसमें फिर से एक गिरावट आएगी। जहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिछली पिछले बार भी यहाँ पर तीन तीन बार इसी प्राइस लेवल से गिरावट आई थी, तो उस तरह से फिर से गिरावट आ सकती है। तो इजी है, बस हमें जो हमने लेवल आपके साथ डिस्कस किया, एबो में अगर वन सेवन एट ज़ीरो के ऊपर में ट्रेवल करता रहे तो फिर वन डबल एट नाइन के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं, और वन डबल सेवन टू के बिलो में ट्रेड करता रहे प्राइस लेवल तो इसमें फिर से एक गिरावट देखने को मिल सकती है। तो दोनों तरह की चीज़ें हमने आपसे डिस्कस कर दी। आप केवल वेट करें, वॉच करें, लेवल को थोड़ा सा वॉच करेंगे, इसे वॉच लिस्ट में डाल के रखें, तब आपको ज़रूर पॉजिटिव वे पे फ़ायदा हो पाएगा और किसी भी तरह की मूवमेंट होती है उसको आप पॉजिटिवली यूज़ कर पाएंगे। तो I hope आपने लेवल्स को नोट करके रख लिया होगा IndiGo में। तो इन लेवल्स पे अगर आता है तो ज़रूर आप ट्रेड करके फ़ायदा ले सकते हैं। और वीडियो को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि इस तरह के और भी लेवल्स हम आपके साथ रेगुलरली डिस्कस कर सकें।